दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड के पूर्व शिक्षा मंत्री नीरा यादव के घर के बाहर धमाका। झारखंड की पूर्व शिक्षा मंत्री और कोडरमा विधायक डॉक्टर नीरा यादव के आवास पर तेज धमाके के साथ विस्फोट की घटना से पूरा परिवार दहशत में है। शनिवार दिन भर के कार्यक्रम के बाद रात में जैसे ही विधायक नीरा यादव अपने कोडरमा स्थित आवास पहुंची, उसके महज 10 मिनट के अंदर उनके आवास के ठीक बाहर विस्फोट हुआ। बड़ी खबर है, झारखंड में 25 अगस्त तक बारिश के आसार। बंगाल की खाड़ी में बने लो प्रेशर एरिया के कारण झारखंड में देखने को मिल रहा है। मौसम केंद्र ने 23 से 25 अगस्त तक पूरे झारखंड में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना जताई है। इस दौरान कहीं-कहीं गर्जन और वज्रपात भी हो सकता है। इसको देखते हुए मौसम केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है। बड़ी खबर है, एसएससी ने निकाली बारहवीं पास के लिए इन पदों पर भर्ती। सरकारी नौकरी की तैयारी करने वाले युवाओं के लिए सरकारी नौकरी पाने का सुनहरा मौका है मौका है। कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी ने स्टेनोग्राफर ग्रुप सी और ग्रुप डी परीक्षा 2022 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इसी के साथ ही एसएससी स्टेनोग्राफर भर्ती परीक्षा 2022 भी जारी हो गई है। इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर ssc.nic.in पर जाकर आवेदन करना होगा। एसएससी स्टेनोग्राफर ग्रुप सी के चयन किए जाने वाले उम्मीदवारों की भर्ती भारत सरकार विभिन्न मंत्रालयों विभागों में की जाएगी। वहीं एसएससी स्टेनोग्राफर ग्रेड डी के पद पर चयनित होने वाले अभ्यर्थियों को बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन यानी बीआरओ में भर्ती की जाएगी। उम्मीदवारों को बता दें कि स्टेनोग्राफर बीआरओ यानी ग्रुप डी केवल पुरुष उम्मीदवारों के लिए है। बड़ी खबर है, झारखंड में आरक्षण प्रतिशत को बढ़ा सकती है हेमंत सरकार। झारखंड में एसटी एससी अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग के आरक्षण के प्रतिशत पर विचार विमर्श कर सुझाव समर्पित करने के लिए उप समिति गठित की जाएगी। मुख्यमंत्री hemant soren ने इस बाबत प्रस्ताव को अपनी स्वीकृति दी है। वर्तमान सरकार झारखंड में आरक्षण की सीमा बढ़ाने पर विचार कर रही है। इसके लिए एक उप समिति का गठन किया जाएगा। यह उच्च स्तरीय उप समिति झारखंड में एसटी एससी और पिछड़ा वर्ग के आरक्षण की सीमा को बढ़ाने के संबंध में हर बिंदु पर नजर रखते हुए विचार विमर्श कर अपना सुझाव राज्य सरकार को समर्पित करेगी। दोस्तों, पलामू से एक दुखद भरी खबर सामने है। यहाँ डूबने से तीन बच्चों की मौत।
पलामू जिले के सतबरवा थाना इलाके में ग्रेफाइट माइंस में डूबने से तीन बच्चों की मौत हो गई। तीनों बच्चे सतबरवा थाना क्षेत्र के ताबर के रहने वाले थे। ग्रामीणों के सहयोग से पुलिस ने तीनों शवों को माइंस से बाहर निकाल लिया गया है और पोस्टमार्टम के लिए एमएमसीएच भेजा गया है। खबरों को माने तो पलामू के सतबरवा थाना इलाके के ताबर के रहने वाले कुछ बच्चे खेलने के दौरान, जी हां, खेलने के लिए गौरा स्थित ग्रेफाइट माइंस में गए हुए थे। उसी दौरान ये घटना हुई। झारखंड के सभी स्तर के विद्यालय होंगे उत्क्रमित। झारखंड सरकार झारखंड में निर्धारित दूरी व जनसंख्या के आधार पर हाई स्कूलों एवं प्लस टू हाई स्कूलों की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए सभी स्तरों पर विद्यालयों को उत्क्रमित करेगी। इसके तहत चिन्हित मिडिल स्कूलों को हाई स्कूल और हाई स्कूलों को प्लस टू हाई स्कूल में उत्क्रमित किया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगन्नाथ महतो के निर्देश पर विभाग ने इसे लेकर सभी जिलों से रिपोर्ट मांगी है। मिडिल स्कूलों के हाई स्कूलों में उत्क्रमण संबंधित रिपोर्ट कुछ जिलों से पहले ही मिल चुकी है। विभाग ने शेष जिलों को अविलंब रिपोर्ट देने को कहा है। साथ ही सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को हाई स्कूलों के प्लस टू स्कूलों में उत्क्रमण के संबंध में भी शीघ्र रिपोर्ट देने को कहा है। यूपीआई से पैसे ट्रांसफर करना हो सकता है महंगा। आने वाले समय में स्थितियों में बदलाव देखने को मिल सकता है। लोगों को यूपीआई से पेमेंट करने पर चार्ज देना पड़ सकता है। रिजर्व बैंक ने इसे लेकर discussion paper on charges in payment system जारी किया है। इस पर आरबीआई ने सुझाव मांगे हैं। चार्ज वसूलने के लिए आरबीआई के तर्क दरअसल Reserve Bank of India UPI पर चार्ज लगाने के विकल्प तलाश रहा है। आरबीआई की ओर से जारी किए गए पेपर में कहा गया है कि यूपीआई भी आईएमपीएस की तरह एक फंड ट्रांसफर सिस्टम है। लिहाजा तर्क दिया जा सकता है कि यूपीआई के लिए भी आईएमपीएस की तरह फंड ट्रांसफर ट्रांजैक्शन पर चार्जेस लगना चाहिए। रिजर्व बैंक ने कहा है कि अलग अलग अमाउंट के हिसाब से अलग अलग चार्जेस निर्धारित किए जा सकते हैं। पेपर में कहा गया है कि यूपीआई एक फंड ट्रांसफर सिस्टम के रूप में पैसों का रियल टाइम, जी हाँ, real time transfer system transfer सुनिश्चित करता है। वहीं यह एक मर्चेंट पेमेंट सिस्टम के रूप में भी रियल टाइम से सेटलमेंट सुनिश्चित करता है। बड़ी खबर है, झारखंड में शिक्षकों के स्थानांतरण को लेकर जारी हुआ नया एसओपी। झारखंड के सरकारी प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों, प्रधानाध्यापकों एवं शिक्षकों के स्थानांतरण को लेकर नया एसओपी जारी कर दिया गया है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक सुनील कुमार ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों व जिला शिक्षा अधीक्षकों को पत्र भेजकर इसके तहत निर्धारित तिथियां तक स्थानांतरण नीति के तहत संबंधित सारी प्रक्रियाएं पूरी करने के निर्देश दिए हैं। सारी प्रक्रियाएं पोर्टल के माध्यम से संशोधित स्थानांतरण नीति के तहत ऑनलाइन होगी। इसके तहत सभी स्कूलों, जिला स्तरीय स्थापना समिति की बैठक कर 31 अगस्त तक जोन के आधार पर स्कूलों को अधिसूचित किया जाएगा।
बड़ी खबर है, ड्यूटी के बाद सरकारी डॉक्टर कर सकेंगे प्रैक्टिस। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने नेपाल हाउस में विकास आयुक्त कार्यालय सभागार में स्वास्थ्य सचिव अरुण कुमार सिंह के साथ डॉक्टर्स और आईएमए के पदाधिकारियों के साथ बैठक की। चर्चा के बाद सरकारी चिकित्सकों की प्राइवेट प्रैक्टिस पर लगी रोक हटाने पर सहमति बन गई। हेल्थ मिनिस्टर बन्ना गुप्ता के भरोसे पर डॉक्टर्स ने 25 अगस्त से प्रस्तावित हड़ताल कैंसिल कर दी है। आईएमए झारखंड के पदाधिकारियों, झांसा एवं अन्य चिकित्सक संगठनों के पदाधिकारियों संग स्वास्थ्य मंत्री की बैठक में निर्णय लिया गया कि निर्धारित ड्यूटी के बाद सरकारी चिकित्सक प्राइवेट प्रैक्टिस कर सकते हैं। देश के पहले फाइव स्टार होटल को प्राइवेट हैंड्स में सौंपने की तैयारी में सरकार। केंद्र सरकार ने देश के पहले सरकारी पांच सितारा होटल अशोक होटल को निजी हाथों में सौंपने की तैयारी कर ली है। इस संबंध में तैयार किए गए प्रपोजल के अनुसार सरकार अब अशोक होटल को 60 वर्षों के लिए ऑपरेट मेंटेन डेवलप यानी ओएमडी मॉडल के तहत पट्टे पर देगी। साथ ही इस होटल की अतिरिक्त 6.3 एकड़ जमीन को व्यावसायिक उद्देश्यों के लिए बेचा जाएगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत में यूनेस्को सम्मेलन के लिए 1960 के दशक में इस होटल का निर्माण कराया गया था। तब इसे बनाने पर तीन करोड़ रुपए खर्च हुए थे। 11 एकड़ में फैला अशोक होटल देश का पहला फाइव स्टार सरकारी होटल था। इसमें 550 कमरे, लगभग दो लाख वर्ग foot retail and office space, तीस हजार वर्ग फुट बैंक्वेट और कॉन्फ्रेंस फैसिलिटीज तथा पच्चीस हजार वर्ग फुट में फैले आठ रेस्तरां शामिल हैं। अशोक होटल का मालिकाना हक आईटीडीसी के पास है। सरकार के प्रपोजल के अनुसार प्राइवेट पार्टनर इस होटल का विकास नए सिरे से करा सकता है। दावा किया जा रहा है कि इसे दुनिया के जाने माने हेरिटेज होटलों की तर्ज पर विकसित किया जाएगा। बता दें कि नए सिरे से इसका विकास पर 450 करोड़ रुपए का खर्च आने का अनुमान है। बड़ी खबर है, सीएम hemant soren ने कहा है कि राजधानी ranchi की तीन महत्वपूर्ण सड़क परियोजनाएं 20 महीने के तय लक्ष्य से पहले पूरी होंगी, ताकि जनता को जल्द से जल्द जाम से मुक्ति मिल सके। साथ ही उन्होंने आम जनता का भी आह्वान किया है कि वे अपना व्यवहार बदलें, सरकारी संपत्ति को लावारिस नहीं समझें, जी हाँ अपनी समझें, ट्रैफिक नियमों का पालन करें, अपने घर के सामने ही नया रास्ता नहीं बनाएं, गोल चक्कर से घूमकर आने की कोशिश करें। उन्होंने बताया कि कैसे ranchi में गाड़ियां रेंगती हैं। बाहर से आने वाले वाहन जब शहर में प्रवेश करते हैं तो जाम में परेशान होते हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार ने कम से कम जमीन अधिग्रहण की कोशिश की है, हालांकि जनता को इसका मुआवजा भी दिया जा रहा है, पर यह भी सोचना होगा कि मुआवजे के साथ साथ हमें सड़क का भी लाभ मिलेगा। सीएम शुक्रवार को सिरमटोली में तीन महत्वपूर्ण सड़क योजनाओं का शिलान्यास के बाद लोगों को संबोधित कर रहे थे। शिलान्यास के बाद सीएम ने सिरमटोली चौक, राजेंद्र चौक, मेकॉन गोलचक्कर तक बनने वाले फोर लेन फ्लाईओवर सड़क निर्माण कार्य का निरीक्षण किया। देश में कोरोना की रफ्तार थमी, 24 घंटे में मिले ग्यारह हजार पाँच सौ नए मामले। देश में कोरोना वायरस के मामलों में कमी देखने को मिली है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार पिछले 24 घंटे में कोरोना के ग्यारह नए मामले सामने आए हैं। वहीं सक्रिय मामले भी एक लाख से कम होकर निन्यानवे हजार आठ सौ उन्यासी हो गए हैं। देश में अब तक चार करोड़ सैंतीस लाख बारह हजार दो सौ अट्ठारह लोग कोविड नाइन्टीन से रिकवर हो चुके हैं। वैक्सीनेशन की बात करें तो अब तक दो अरब नौ करोड़ सड़सठ लाख छः हजार आठ सौ पंचानवे लोगों को वैक्सीन की डोज दी जा चुकी है। यह आंकड़े रविवार सुबह आठ बजे तक के हैं। कोरोना संक्रमण के कारण से पिछले 24 घंटे में 34 लोगों की मौत हुई है, जिसमें 9 लोग केरल से शामिल हैं। अब तक कोविड नाइन्टीन के कारण पाँच लाख सत्ताईस हजार तीन सौ बत्तीस लोगों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार सक्रिय मामले कुल संक्रमण का शून्य दशमलव दो तीन प्रतिशत है। कोविड नाइन्टीन रिकवरी दर अंठानबे दशमलव पाँच नौ प्रतिशत है। झारखंड में फिर से खुलेंगे मर्ज किए गए सरकारी विद्यालय। झारखंड में पिछली सरकार में मर्ज किए गए सरकारी विद्यालयों को फिर से खोलने की तैयारी है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इसे लेकर फाइल बढ़ाने और सभी जिलों से रिपोर्ट मंगाने के निर्देश विभागीय पदाधिकारियों को दिए हैं। उन्होंने कहा है कि जिलों से मिली रिपोर्ट की समीक्षा के बाद इस पर अंतिम फैसला लिया जाएगा। मंत्री शनिवार को विभागीय पदाधिकारियों के साथ बैठक कर रहे थे। मंत्री ने कहा कि झारखंड सरकार चुनावी घोषणा में किए गए वादों को पूरा करने को लेकर प्रतिबद्ध है। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने विधानसभा चुनाव में मर्ज स्कूलों को फिर से खोलने की घोषणा की थी।